हाय ट्वेल्थीज, तो हम डेथ चैप्टर कर रहे थे और डेथ चैप्टर में हमने प्रॉफिट निकालना सीख लिया था, यानी कि टाइम और सेल्स बेसिस के हिसाब से। आज के इस वीडियो में हम capital account बनाना सीखेंगे Deceased Partner का, यानी कि जिस पार्टनर की डेथ होती है उसका capital account किस तरीके से बनाया जाता है, क्या-क्या चीज़ें हैं जो हम उसे देते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। तो अब एक एग्जाम्पल के थ्रू हम Deceased Partner का capital account किस तरीके से बनता है उसे सीखेंगे। इसके लिए मैंने एक एग्जाम्पल लिया है जो कि टी एस ग्रेवाल से एग्जाम्पल नंबर 61 है। अगर आपके पास बुक नहीं भी है तो भी कोई बात नहीं, मैं इस क्वेश्चन की इमेज अपलोड कर दूंगी डिस्क्रिप्शन में, तो आप डिस्क्रिप्शन में जाकर देख सकते हैं क्वेश्चन को और रीड कर सकते हैं। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं हम इस एग्जाम्पल को जो कि है राम, रहीम एंड रॉबर्ट का। तो इसमें तीन पार्टनर दिए गए हैं, राम, रहीम एंड रॉबर्ट। ठीक है, शॉर्ट फॉर्म के लिए मैं उसको रॉब लिख रही हूँ क्योंकि मुझे ये क्वेश्चन आपको कम टाइम में कराना है, लेकिन आप अपने एग्जाम्स में या कॉपीज़ में पूरा नाम लिखेंगे जो भी है। तो two is to three is to one, ठीक है, उनका रेशो क्या गिवन है, 2 3 1 का रेशो गिवन है। Due to the ill health Robert की डेथ हो जाती है थर्टीएथ सितंबर को। किसकी? रॉबर्ट की डेथ होती है थर्टीएथ सितंबर और ईयर हमें गिवन है 2013। इसका मतलब क्या हुआ, ईयर एंड कब हो रहा होगा? ईयर एंड हो रहा होगा थर्टी फर्स्ट मार्च 2013 को, यानी कि थर्टी फर्स्ट मार्च के बाद अप्रैल से लेके थर्टीएथ सितंबर तक, अप्रैल मई जून जुलाई अगस्त सितंबर, यानी कि 6 मंथ्स के बाद उसकी डेथ होती है। अब हमें बैलेंस शीट गिवन है, बैलेंस शीट सिंपल नॉर्मल है। एसेट साइड सारे एसेट्स गिवन है, कुछ भी ऐसा गिवन नहीं है लाइक गुडविल या एडवर्टाइजमेंट सस्पेंस जो कि पार्टनर के capital account में आता हो, तो ऐसा कुछ भी एसेट साइड गिवन नहीं है। लाइबिलिटी साइड भी capital creditor, workman compensation reserve given है। वर्कमैन कंपेंसेशन रिजर्व पार्टनर के capital account में डिस्ट्रीब्यूट होता है क्लेम को माइनस करने के बाद, तो इसे हम करेंगे। इसके बाद हमें, अ, एडजस्टमेंट में गिवन है on the date, on the date of Robert's death हमें क्या क्या चीज़ें गिवन है, गुडविल गिवन है, goodwill of the valued at 2 years. देखिए हमें पार्टनर, जो भी पार्टनर की डेथ हो रही है हमें उसे गुडविल में हिस्सा देना है, जैसे कि हम रिटायरमेंट के टाइम पे देते हैं वैसे ही देंगे, और उसके प्रॉफिट में हिस्सा देना है। इसके बाद हमें लैंड एंड स्टॉक की एडजस्टमेंट, डाउटफुल डेट्स की एडजस्टमेंट गिवन है एंड क्लेम गिवन है वर्कमैन कंपेंसेशन का, यानी कि ये सारी एडजस्टमेंट जो कि रीवैल्यूएशन अकाउंट में आती है। तो इसके लिए हमें एक रीवैल्यूएशन अकाउंट बनाना पड़ेगा। क्वेश्चन में सिर्फ capital account बनाने को बोला, तो रीवैल्यूएशन अकाउंट हम वर्किंग नोट में बनाएंगे। तो वर्किंग नोट में हम रीवैल्यूएशन अकाउंट बनाएंगे। मैं शॉर्ट फॉर्म में लिख रही हूँ, आप नहीं लिखना, ठीक है। इसके बाद रॉबर्ट का capital account बनेगा, तो रॉबर्ट्स capital account अब ये बनाना है हमें रीवैल्यूएशन एडजस्टमेंट के लिए बनाना पड़ेगा, जबकि हमें क्वेश्चन में नहीं बोला, लेकिन क्योंकि एडजस्टमेंट गिवन है तो हमें रिवैल्यूएशन अकाउंट बनाना पड़ेगा, क्योंकि इसमें से जो भी प्रॉफिट या लॉस फाइंड आउट होगा वो हमें पार्टनर को देना पड़ेगा। तो हम क्या करते हैं, अभी इस क्वेश्चन को करने के लिए हम सबसे पहले एडजस्टमेंट करेंगे, उसके बाद पोस्टिंग करेंगे उसके कैपिटल अकाउंट में। तो हम एडजस्टमेंट, सबसे पहले एडजस्टमेंट जो हमें गिवन है वो है गुडविल की, यानी कि हमें गुडविल फाइंड आउट करनी है और उसमें उसका हिस्सा देना है। देखिए रिटायरमेंट के केस में भी हम गुडविल में हिस्सा देते थे, ठीक है, किसे, जो भी रिटायरिंग पार्टनर होता था। इस केस में जो भी Deceased Partner है उसको गुडविल में हिस्सा दिया जाएगा। कैसे दिया जाएगा, कौन देगा? देखिए गेनिंग पार्टनर देते हैं जो भी रिटायरिंग पार्टनर को, तो इसमें भी गेनिंग पार्टनर ही देंगे। किसको देंगे? Deceased Partner को। तो सेम प्रोसीजर रहता है, कुछ भी डिफरेंस नहीं है। इसके लिए सबसे पहले हम गुडविल फाइंड आउट करते हैं। तो गुडविल फाइंड आउट करने के लिए हमें एवरेज प्रॉफिट निकालने को बोला है। Goodwill is to be valued at 2 year purchase of average profit of last 3 completed year, और हमें एवरेज प्रॉफिट 3 इयर्स का निकालना है। तो एवरेज प्रॉफिट निकालेंगे सबसे पहले हम लोग, जो कि हमें गिवन है 45,000, 90,000 एंड 1,35,000, और 3 इयर्स का है तो डिवाइडेड बाय 3। अब इसके हम टोटलिंग करेंगे जो कि आ रही है हमारी 45 प्लस 35 80, 2,70,000 डिवाइडेड बाय 3, 90,000। तो हमारा एवरेज प्रॉफिट आ गया। गुडविल कैसे निकालते हैं? गुडविल का फॉर्मूला होता है हमारा average profit into number of year purchase, ठीक है, तो जो कि है 90,000 और 2 ईयर परचेज पे, तो हमारी गुडविल आ गई 1,80,000। अब इसमें हम रॉबर्ट का शेयर निकालेंगे, तो रॉबर्ट्स शेयर इन गुडविल 1,80,000 में रॉबर्ट का शेयर कितना आ रहा है, दैट इज रॉबर्ट का थर्ड 1/6, तो 1/6 के हिसाब से 30,000 रुपीज़ किसे मिलेंगे? रॉबर्ट को मिलेगा। कौन देगा? ऑफ कोर्स राम एंड रहीम देंगे। किस रेशो में देंगे? इस केस में कोई भी हमें इस मतलब क्वेश्चन में हमें कोई भी न्यू पीएसआर गिवन नहीं है। न्यू पीएसआर गिवन नहीं होने का मतलब ये है कि यही हमारा न्यू पीएसआर है और यही हमारा गेनिंग रेशियो है। यानी कि जब हम रिटायरमेंट का, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो मैंने न्यू पीएसआर निकालना सिखाया है। अगर कोई भी पार्टनर की डेथ भी होती है तो वो पार्टनर चला जाता है और यही हमारा न्यू पीएसआर बन जाता है, अगर कुछ और डिटेल ना गिवन हो। और इसी केस में हमारी यही न्यू पीएसआर हमारा गेनिंग रेशियो है। तो कौन गेन कर रहा है? राम और रहीम कर रहे हैं। किस रेशियो में कर रहे हैं? टू इस टू थ्री में। तो राम भी देगा एंड रहीम भी देगा। राम और रहीम के कैपिटल अकाउंट को कैपिटल लिखेंगे, कैपिटल अकाउंट को हम डेबिट करेंगे और किसके? रॉबर्ट के कैपिटल अकाउंट को हम क्रेडिट करेंगे 30,000 से। अब 30,000 को हम कैलकुलेट करेंगे 2/5, यानी कि ट्वेल्व थाउजेंड तो दे रहा है राम और रहीम दे रहा है एटीन थाउजेंड। तो इस तरीके से हम लोग इनके कैपिटल अकाउंट में ट्रांसफ़र कर देंगे। इसके बाद हमें जो नेक्स्ट एडजस्टमेंट दे रखी है वो दे रखी है कि प्रॉफिट की, कि हमें प्रॉफिट किस तरीके से देना है। तो प्रॉफिट भी एवरेज प्रॉफिट पे बेस्ड है, जबकि हमारा एवरेज प्रॉफिट कितना आया है, नाइन्टी थाउजेंड आया है। लाइन क्या लिखी हुई है, Robert share of profit till the date of his death will be calculated on the basis of average profit of last three year. तो एवरेज प्रॉफिट हमें पता है, एवरेज प्रॉफिट में उसको उसका हिस्सा देना है मंथ वाइज। तो देखिए एवरेज प्रॉफिट, अब हम शेयर ऑफ प्रॉफिट निकालते हैं। इधर तक का पार्ट हमारा क्लियर हो गया। शेयर ऑफ प्रॉफिट कैसे निकलेगा, एवरेज प्रॉफिट में इसका हिस्सा, हिस्सा कितना होता है, वन बाय सिक्स होता है। How many months, six months, तो सिक्स बाय ट्वेल्व, यानी कि हमने इस प्रॉफिट को, आप चाहे तो पहले सिक्स बाय ट्वेल्व लिखिए, यानी कि सिक्स मंथ्स का प्रॉफिट फाइंड आउट करेंगे, उसके बाद इसका हिस्सा देंगे जो कि होता है वन बाय सिक्स। तो ये सिक्स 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 कट गया, तो ये आ गया seventy five hundred. Seventy five hundred हमारा आया इसका प्रॉफिट में हिस्सा जो कि हम इसे देंगे। अब हम देखेंगे कि कोई और भी क्या एडजस्टमेंट है जो कि हमें सॉल्व करनी है। और कोई एडजस्टमेंट नहीं दे रखी, सिर्फ वर्कमैन कंपनसेशन क्लेम है, वो हम वहीं सॉल्व कर लेंगे। इसके अलावा हमें रीवैल्यूएशन की एडजस्टमेंट गिवन है, तो यानी कि हमें रीवैल्यूएशन अकाउंट भी बनाना पड़ेगा। तो रीवैल्यूएशन अकाउंट बनाने के लिए हमें दे रखा है लैंड वॉज अंडर वैल्यूड, यानी कि लैंड को अंडर वैल्यूड कर रखा है कितने से, ट्वेंटी फाइव से थाउजेंड। तो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड से हम उस चीज़ की वैल्यू बढ़ा देंगे। तो ये कंपनी के लिए बेनिफिट की बात है कि उसके लैंड की वैल्यू बढ़ रही है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड, और उसके स्टॉक की वैल्यू को हमने ओवर वैल्यूड करके दिखा रखा है, यानी कि स्टॉक जितने का है उसे आठ हज़ार से हमने ज़्यादा दिखा रखा है। तो ये इससे हमें एसेट जो है अपना कम करना पड़ेगा, जो कि हमने गलती कर रखी है ज़्यादा दिखाकर, और यहाँ पे कम दिखाकर गलती कर रखी थी तो उसको इंक्रीज़ कर दिया। इसके बाद उन्होंने बोला provision for doubtful debt is to be made five percent of debtor. देखिए ऑलरेडी प्रोविजन बना पड़ा है टेन थाउजेंड का, डेटर्स हमें गिवन है थ्री लाख के, तो थ्री लाख का फाइव परसेंट कितना होता है, थ्री लाख का फाइव परसेंट पंद्रह हज़ार होगा। उन्होंने बोला है provision is to be made at five percent of debtor, हमें पंद्रह हज़ार तक करना है, दस हज़ार तक ऑलरेडी बना पड़ा है, तो हमारा जो प्रोविजन बनेगा वो कितना बनेगा, सिर्फ फाइव थाउजेंड का, जो कि डिफरेंस आएगा। यानी कि उन्होंने बोला फिफ्टीन थाउजेंड तक कर दो, टेन थाउजेंड पहले था तो डिफरेंस कितना है फाइव थाउजेंड, जो कि हमने कर दिया। अब और कोई एडजस्टमेंट और वर्कमैन कंपेंसेशन किया तो वर्कमैन कंपेंसेशन इसमें अभी नहीं आएगा, क्योंकि हमारा वर्कमैन कंपेंसेशन रिजर्व जो गिवन है Workman compensation reserve twenty given है एंड क्लेम गिवन है हमारा फाइव थाउज़ेंड। तो क्लेम से हमारा एडजस्ट हो रहा है तो रिवैल्यूएशन में उसको नहीं दिखाएंगे, हम सिंपल प्रॉफिट निकालेंगे। यहाँ पे प्रॉफिट हो रहा है क्योंकि टोटलिंग आ रही है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड और यहाँ की टोटलिंग आ रही है थर्टीन थाउजेंड, तो ट्वेंटी फाइव माइनस थर्टीन कितना हुआ, ट्वेल्व थाउजेंड। तो ट्वेल्व थाउजेंड का हमें प्रॉफिट हो रहा है जो कि राम, रहीम और रॉबर्ट में डिस्ट्रीब्यूट होगा इनके प्रॉफिट शेयरिंग रेशो में। तो सिक्स से डिवाइड करते हुए अगर six two, two thousand, six thousand and four thousand. तो ये हमने रिवैल्यूएशन account भी बना लिया और उसमें से प्रॉफिट भी निकाल लिया और बाकी सारी एडजस्टमेंट भी हमने कर ली हैं। अब हम कैपिटल account बनाएंगे। कैपिटल account में सबसे पहले हम बाय बैलेंस बीडी करेंगे कि इसके कैपिटल में एक्चुअल में पैसा कितना रखा है। तो एक्चुअल में इसके पास रखा है थ्री लाख रुपीज़। कितना रखा है? थ्री लाख रखा था। अब हम ये देखेंगे कि हमने क्या क्या देना है इसको। हमने देना है इसे बैलेंस शीट को देखते हुए मैं बता रही हूँ, वर्कमैन कंपेंसेशन रिजर्व में हिस्सा। तो by workman compensation reserve account देखिए कितना था रिजर्व में, पंद्रह हज़ार रखा था। पंद्रह हज़ार में इसको हम देंगे वन बाय सिक्स, तो ट्वेंटी फाइव हंड्रेड हम इसे वर्कमैन कंपेंसेशन रिजर्व देंगे। इसके अलावा गुडविल, गुडविल दोनों दे रहे हैं, बाय राम भी देगा और रहीम भी देगा। और कितना कितना, एक दे रहा है ट्वेल्व थाउजेंड और एक दे रहा है एटीन थाउजेंड। ये देने के बाद प्रॉफिट में हिस्सा देंगे हम इसे। तो प्रॉफिट एंड लॉस एप्रो, उस प्रॉफिट में हिस्सा देने के लिए हम profit and loss suspense account use करेंगे। क्योंकि क्यों यूज़ करेंगे profit and loss suspense account? इसलिए क्योंकि यहाँ पे हमारा न्यू पीएसआर गिवन नहीं है। न्यू पीएसआर गिवन होता तो गेनिंग रेशो में देते, न्यू पीएसआर गिवन नहीं था तब हम profit and loss suspense account use करते हैं। और कितना मिलेगा उसे, उसे मिलेगा सेवेंटी फाइव हंड्रेड, ठीक है। इसके अलावा रिवैल्यूएशन account का प्रॉफिट, तो बाय रिवैल्यूएशन account कितना प्रॉफिट आ रहा है रॉबर्ट का, टू थाउजेंड। तो ये वो सारी चीज़ें थी जो इससे मिलनी चाहिए थी, जो कि हमने दे दी। अब हम इसके एग्जीक्यूटिव account में जो ट्रांसफ़र करेंगे, तो रॉबर्ट्स एग्जीक्यूटिव account में जो ट्रांसफ़र होगा अमाउंट वो कितना होगा, इन सब की टोटलिंग एक बार कर लेंगे। तो टोटलिंग करते हैं इसकी फटाफट। थ्री लाख, इसको रब करती हूँ मैं, देखिए थ्री लाख है ऑलरेडी और thirty thousand, three lakh thirty thousand हो गया। इसके बाद हमारा टेन थाउजेंड, तो three lakh forty thousand, three lakh forty two thousand.
क्या यही आ रहा है आंसर? यस, यही आ रहा है। तो three lakh forty two thousand यहाँ की टोटलिंग आ जाएगी और हम इसके capital account को क्लोज कर देंगे। तो आप इस क्वेश्चन को आई होप समझोगे। क्वेश्चन को करने के लिए सबसे पहले जितना हमें वर्किंग नोट बनाना है उतना हम बना लेंगे, यानी कि गुडविल में शेयर, प्रॉफिट में शेयर, अगर और भी कई चीज़ें गिवन होती तो हम वो सब चीज़ें फाइंड आउट करने के बाद उसका capital account बनाएंगे। अदरवाइज़ क्या होता है, हम दो आइटम पोस्ट करते हैं, उसके बाद एक की कैलकुलेशन करते हैं, फिर तीसरी आइटम पोस्ट करते हैं, फिर एक की कैलकुलेशन। इससे बेटर है कि आप जो जो चीज़ें पार्टनर को देनी है सबसे पहले उसे निकाल लो, उसके बाद उसे ट्रांसफ़र करो, आपका टाइम भी बचेगा और गलती भी कम होगी। तो इस तरीके से हम Deceased Partner का capital account बनाते हैं, जो कि रिटायरमेंट से बिल्कुल सेम था, वही चीज़ें दी जाती हैं जो रिटायरमेंट के केस में दी जाती है, वही सेम प्रोसीजर भी रहता है। सिर्फ एक प्रॉफिट का पार्ट है जो हम इसमें एक्स्ट्रा देते हैं, जिसके लिए हम profit and loss suspense account use करते हैं। तो ये चैप्टर मतलब ये क्वेश्चन यहीं ख़त्म होता है। आई होप आपको समझ आया होगा। अगर कोई भी डाउट हो तो आप मेरे से इंस्टा, Instagram पे और थ्रू दी कमेंट के थ्रू youtube पर आप मेरे से पूछ सकते हैं। और अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर करें। Thank you.